हेलो एविडियों वेलकुम ते रूपितास नसीं टिटोरियल साइं मॉपिन सब आज मैं अपना एक नया बीजी लेख के आई जो आज का वीडियो है उसमें हम डिसक्स करेंगे ectopic pregnancy आज हम देखेंगे कि ectopic pregnancy क्या होती है उसकी causes क्या है sign symptoms किया है और हमें क्या treatment देना चाहिए जब किसी पेशिन को ectopic pregnancy है वीडियो स्टार्ट करने से पहले में आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपके मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को एंग दर देखें अगर ही वीडियो पसंद आता है को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें आई हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। इक टॉपिक प्रेगनेंसी है, इसको हम लुग बोलते हैं, एक्स्ट्रा यूट्रीन प्रेगनेंसी इक टॉपिक प्रेगनेंसी को हम लुग एक्स्ट्रा यूट्रीन प्रेगनेंसी भी बोलते हैं, जिसमें जो होता है, जो फॉर्टलाइस्ट एक होता है fertilized egg होता है वो grow और develop कर दिता है outside the uterus अगर हम normal pregnancy में देखते हैं तो जो भी हमारा fertilized egg है वो fallopian tube के द्वारा अंदर जाता है uterus में वहाँ पे है वो develop और grow होना start out है फिर वो embryo से fetus में develop होता है लेकिन अगर किसी भी patient को ectopic pregnancy होती है तो ectopic pregnancy में जो fertilized egg होता है वो क्या होता है वो uterus के बाहर outside the uterus या फिर बैली में कहीं पे भी जाके वो grow और develop होना start हो जाता है वो fallopian tube के उपर के त्वारा जो है उसका जो development है grow होना start होता है वो अंदर नहीं जाता है इसको हम बोलता है ectopic pregnancy ये mostly 90% of women में देखने को प्राप्त होता है और 1 of 50% of women यानि कि 20,000 women में आपको 20% जो women से उनको ये ectopic pregnancy की problem होती है अगर ectopic pregnancy time पे जो है उसको treat नहीं करी तो it could be a very threatening mother के लिए क्योंकि इसमें जो है बहुत जादा bleeding होती है with abdominal pain और जो आगे के लिए भी फिर mother के लिए difficult condition हो जाती है तो ये है हमारी ectopic pregnancy condition है ओ है an ectopic pregnancy is a pregnancy in which जिसमें क्या होता है जो हमारा fertilized egg होता है वो uterus के अलावा कहीं और जाकर develop होता है it could be any location cervix, belly में जो कितना भी location है cervix भी हो सकता है falpantum के ऊपर हो सकता है और uterus की बहार हो सकता है outside the uterus हो सकता है but जो है वो अंदर uterus की तरफ ना जाके वो बहार develop हो जाता है the ecotopic pregnancy is a pregnancy in which the fertilized egg grow outside the lining of the uterus or somewhere else in the body तो यह है नारी ectopic pregnancy इसको हम लोग extra uterus pregnancy भी कहते है अब हम जो है discuss करेंगे what are the causes of ectopic pregnancy वो कौन-कौन से causes है जिसकी वज़े से ectopic pregnancy हो सकती है या वो कौन से risk factors है कि इनकी संभावना होती है ectopic pregnancy होने की अगर वो वो जो risk factors है जो push करते हैं कि जिनकी वज़े से ectopic pregnancy हो सकती है तो अब हम देखते है जो cause है सबसे पहले अगर कोई भी infection या inflammation हुआ है जो हमारा tube है जिसकी वज़े से जो tube है वो partially या entirely block हो गया हो तो उसमें chances जो है cause हो जाता है जिसकी वज़े से जो है egg की movement प्रॉपर तरीकी से नहीं हो सकती इसकी invade हो सकती है और फैलोपियन ट्यूब के अंदर ना जाके travel करके वो outside the uterus या outside the fallopian tube grow करना start हो जाते है तो सबसे पहले जो हम cause देखते है an infection और inflammation in the fallopian tube and inflammation of fallopian tube due to which tube is entirely or partially blocked क्योंकि अगर कोई भी infection या inflammation होता है जिसकी वज़े से जो हमारा fallopian tube है वो आधा partially block हो जाता है तो जो eggs travel करते हैं वो उनकी जो movement प्रॉपर करता है और उसकी वज़े से वो fallopian tube के अंदर नहीं जा पाते तो वो outside the fallopian tube grow करना start हो जाते है पहले हम यह देखते हैं first cause में due to infection and inflammation of the tube second हम discuss करेंगी कोई भी scar या tissue हुआ जो भी है scar and tissue जिसकी वज़ा से कोई भी scar tissue जो किसी भी पहले अगर surgical procedure हुआ हो procedure हुआ हो या फिर आप बोल सकते हो पहले कोई infection या inflammation हुआ हो जिसकी वज़े से scar tissue हुए है जिसकी वज़े से जो एक की movement है वो invaded हो जाती है नहीं हो पाती है proper तरीके से तो यह भी second cause है जिसकी वज़े से ectopic pregnancy result करते है scar tissue due to previous surgical procedure or due to infection that invades the egg movement अब जो मारा third cause है वो हम देखते हैं अगर कोई भी पहले previous history रही हो ectopic pregnancy के अगर पेशिंट को पहले भी ectopic pregnancy हुई है फिर उसके बाद उसका termination हो गया है pregnancy पे क्योंकि ectopic pregnancy में क्या है कि हम लोग उसको continue नहीं कर पाते हैं एक time पे क्योंकि जो भी need रहती है uterus जो है वो सब कुछ provide करता है uterus के growth and development लिए और अगर जो egg है वो outside the uterus होगा तो उसको उतना development and growth नहीं होता है जिसकी वाई से जो pregnancy है वो terminate हो जाती है तो अगर किसी भी पहले patient की पहले previous history रही हो जो ectopic pregnancy हो तो उसकी chances और causes हो जाते है कि maybe उसको ectopic pregnancy फिर से हो जाए फिर हम next cause देखते हैं जो maternal का जो age होता है अगर वो 35 से लेके 45 years तक रहता है तो this could also be a risk factor for ectopic pregnancy maternal age, third जो मारा cause है maternal age 35 to 44 years ये cause हो सकता है तो ये previous history of ectopic pregnancy previous history of ectopic pregnancy फिर हम next cause देखते हैं कि किसी को pelvic inflammatory disease हो तो उसकी बज़े से भी जो है ectopic pregnancy हो सकती है due to pelvic inflammatory disease फिर हम लेखते हैं कि जो pregnancy है अगर पहले जो delivery हुई है उस टाइम पे जो मदा ने protection या आयूडी का यूज किया है लेकिन आयूडी का यूज करने के बाद भी pregnancy conceive हो जाती है तो that can be a cause of ectopic pregnancy conceiving when iod is in place अगर iod का use हुआ है place पे है उसके बाद भी जो मदा है वो conceive कर रहे है तो वो ectopic pregnancy का cause हो सकता है फिर हम next देखते हैं endometriosis फिर हम देखते हैं कोई ही previous surgery हुई है pelvic organ की या फिर pelvic area की या फिर tube की जिसकी वज़े से जो tube में है additions additions आ गए हो तो वो भी cause होता है जिसकी वज़े से जो है हमारी ectopic pregnancy होती है तो due to previous surgery of tubes और pelvic area that causes additions अब जो हमारा next discuss करा अगर किसी भी patient की पहले कोई भी infortility treatment चल रहा हो infortility treatment चल रहा हो या फिर वो infortility की कोई भी drugs या medications को ले रहा है तो उसकी बज़े से ectopic pregnancy की chances हो जाते हैं तो हम next course दिखते हैं infertility treatment और uses of drugs of medications फिर next हमारा है smoking अगर जो मदल है during बहुत पहले से smoking कर रही है या during the time of pregnancy भी smoking कर रही है उससे पहले भी कर रही है तो there will be chances for ectopic pregnancy तो यह थे हमारे causes of ectopic pregnancy अब हम देखेंगे types of ectopic pregnancy types of ectopic pregnancy types of ectopic pregnancy तो जो हमारे types of ectopic pregnancy है यहां पे हम देखते हैं जो हमारे ectopic pregnancy है वो three types में divided है सबसे पहले हम देखते हैं tubal pregnancy tubal pregnancy होगे फिर हमारा second है abdominal pregnancy और जो हमारे थर्ड है वो है cervical pregnancy तो यह है हमारे three types of ectopic pregnancy क्या है जो तीबर ectopic pregnancy है इसमें जो है जो जाता है उसको हम रिपोरते है tubal ectopic pregnancy the fertilized egg start growing on the fallopian tube सबसे ज्यादा जो है मदल में हम पेशेंट में tubal ectopic pregnancy देखने को मिलती है जिसमें यह सबसे कॉमन है क्योंकि इसमें जो एग है वो अंदर प्रेगनेंसी देखने को मिलती है जिसमें यह सबसे कॉमन है क्योंकि इसमें जो करता है बट रादर वो start हो जाता है फैलिपन की उपर ही grow होना सेकेंड एसमें हमने बात करें abdominal ectopic pregnancy abdominal ectopic pregnancy abdominal ectopic pregnancy में जो है जो है जो हमारा fertilized egg होता है वो जो है abdomen में grow होना start हो जाता है but not on fallopian tube या फिर जो कोई भी broad recommend है उस पर development start नहीं होता है the abdominal ectopic pregnancy में जो fertilized egg है it starts growing outside the womb in the abdomen but not on fallopian tube अब हम next देखते हैं हमारा जो cervical ectopic pregnancy है वो हमारा cervical implantation जो है endo cervix में start हो जाता है और यह continue होता है first trimester तक उसके बाद termination हो जाता है तो यह थी हमारी types of ectopic pregnancy, tubal pregnancy, abdominal ectopic pregnancy and cervical ectopic pregnancy अब हम discuss करेंगे sign 75% women में होता है वो होता है 6-8 weeks और अगर 25% females में है तो वो होता है 4-6 weeks में देखने को मिलता है जिसमें जो mao tube है वो पूरी तरीके से rupture हो चुका होता है तो सबसे पहले sign 75% है हमारा amnolga फिर हम देखते हैं जो patient होती है अगर उसको ectopic pregnancy है तो उसको क्या होती है heavy vaginal bleeding होना start हो जाती है with abdominal pain तो सबसे पहले हम देखते है abdominal pain जो हमारा abdominal pain है वो continue रहता है और side abdominal pain होता है इसमें एक तर्फ जो abdomen के है continue pain रहता है बहुत जादा pain रहता है जो uncontrollable, unwareable होता है फिर हम देखते हैं इसमें heavily bleeding होती है heavily bleeding फिर हम इसमें होता है nausea and vomiting patient को बहुत जादा dizziness लगता है nausea होती है vomiting आते हैं चक्कर होती है बहुत जादा weakness होती है फिर next जो हम देखते हैं इसमें जो pain होता है वो neck shoulder और one side of the abdomen में start हो जाता है तो इसको हम लोग जो बोलते हैं वो बोलते हैं shoulder dripping pain dripping pain जिसमें जो pain होता है वो neck shoulder and one side of the abdomen में होता है उसको हम बोलते है shoulder dripping pain जो include करता है neck shoulder और one side of the abdomen फिर next हम इसमें देखते है urine retention जो mother को ecotopic pregnancy है तो उसमें जो retention of urine है बहुत जादा excessive amount में होती है तो urine retention जोकि बहुत जादा excessive हो जाती है यह थे हमारे पसाइन symptoms जिसमें abdominal pain most भी continue होता है बहुत जादा होता है one side bleeding जो होती है वो abdominal bleeding होती है पहले कम होती है उसके बाद जादा start होने लगती है फिर हम देखते हैं मदर को nausea vomiting और dizziness ही होता है shoulder dripping pain जिसमें जो neck और shoulder और one side of the abdomen में pain रहता है बहुत जादा और urine retention excessive amount में जो है वो urine का pass out हो रहे है आप हम देखते हैं हम करेंगी पैल्विक इग्जामिशन टू चेक द ग्रोथ एंड हाइट ऑफ फिड्र की वो ग्रोव कर रहा है कि उसकी हाइट ग्रोव हो रही है कि ने सेकेंड हम करेंगी प्लाट टेस्ट करेंगी एसी जी का लेवल यहां पर प्लाट टेस्ट है वो आफ्टर रिपीट करेंगी टू देज जस्ट चेक द लेवल ओ एसी अगर blood test हम करते हैं तो अगर इसमें progestron, estrogen का जो level है would decreases होता है blood test में आता है तो that means it is the condition of ectopic pregnancy क्योंकि हम जो ये blood test करते हैं वो हम जो है SCG की level को check करने के देखते हैं कि उसमें जो level है उसका increase हो रहा है कि नहीं तो हम इसको दो दिन बात फिर से repeat करेंगे just to check the hormonal जो उसका level है उसको check करेंगे तो अगर इसमें progestron और estrogen के जो level है वो decrease होते हैं जो level से SCG को decrease बताते हैं decrease amount पे तो that could be a case of ectopic pregnancy थर्ड जो हमारा है वो हम करेंगे ultrasound ultrasound क्यों करेंगे क्योंकि इसमें हम exact देख सकते हैं कि inside the belly क्या चल रहा है कहां पे implantation हो रहा है क्या-क्या problems arise हो रही है जिसकी वज़े से मदर को bleeding हो रही है मदर को abdominal pain cramps हो रही है और अगर blood test में हमें पता चलता है कि यह सारे जो amount है SCG के hormonal जो भी हमारे amount है hormonal के वो सब decrease है तो वो क्यों है तो फिर उसके लिए हम understand करेंगी just to confirm the condition तो यह था हमारा diagnosis अब हम देखते है management of ectopic pregnancy पहले रहता है कि unruptured pubal pregnancy और second होता है ruptured pubal pregnancy कि अगर unruptured है तो हम कैसा management देंगे कैसे treatment करेंगे और अगर ruptured है यानि कि जो tubes है वो पूरी तरीके से ruptured हो चुकी है तो फिर हम कैसे management करेंगे सबसे पहले हम देखेंगे unruptured tubal pregnancy तो जो हमारी unruptured tubal pregnancy है इसमें हम दो प्रकार का management देखते हैं सबसे पहले हम देखते है medical management और है surgical इसमें सबसे काले हम देखते हैं conservative management जो conservative management है वो two में divided है जैसे मैंने आपको गोड़ा medical conservative management और surgical conservative management है अगर medical में हम देखते हैं हम इसमें medications का उपयोग करते हैं treatment के तो अगर जो fetus की height है वो 4 cm से कम है तो यहां पर जो है हम medical management करेंगे और surgical में अगर fetus की height है वो 4 cm से अबव है तो हम रग उसको surgery करेंगे तो इसमें जो है medical management पे है अगर जो fetus की height है वो 4 cm से तॉन है तो यहां पर हम 3 medications का उपयोग करेंगे उसको remove करने के तो सबसे पहले हम देखते हैं यहां पर methotrexate जो कि हम IEM देते है 50 mg IEM इसको हम लोग फिर repeat करेंगे every 4 to 7 days के बाद फिर next हम देखते हैं वो देते हैं पोस्टर ग्लाइंड और second हम थार्ड हम देखते हैं potassium chloride तो यह यहां पर हम medication में 3 प्रकार की medication यूज करते हैं अगर जो fetus की height है वो 4 cm से कम है तो methotrexate, prostaglandin और potassium chloride अब हम देखते हैं हमारा जो surgical method है surgical जो है हमारा उसमें हम देखेंगे 3 प्रकार की surgeries को use करते हैं तो हम उसके देखें लिए surgical में अगर जो fetus की height है वो 4 cm से इसमें जो part of the ampoula होता है अगर वहां पर conception start हुआ है तो उस particular part पर incision करके उसको cut करके remove कर देंगे इसमें जो हमारा part of isthmus पर conception हुआ है तो वहां से हम उसको remove करेंगे प्लस जो दोनों जो end बचते हैं हमारे जो दोनों जो पर हमारे फैलपेंट्यूप के end बचते हैं फिर वहां पर जो है हम उनको join कर देते हैं तो part of isthmus पर अगर conception हुआ है तो वहां से हम remove करके जो दोनों ends होते हैं हम उनको join कर देते हैं तो यह आता है हमारा segmentation resurrection थर्ड जो हमारे आती है वह हमारी self symptom tommy यहां पर जो हम देखते हैं अगर फैलोपेंट्यूप है जो पूरी तरीके से अगर रैक्चर हो है तो पॉर्मी है तो यानि हम उसको remove कर देंगे तो अगर जो हमारा फैलोपेंट्यूप है बहुत जादा रैक्चर हो गया है रप्चर सो वी रिमूफ बाइक पर फॉर्मी दे सर्जिकल प्रोसीजर तो यह था हमारा सबसे पहले अन्रप्चर ट्यूबर प्रेगेंट्यूप है अब हम डिस्कस करेंगे अगर रप्चर हो चुकी है तो उसमें हम क्या ट्रीट्मेंट्ट् जाएंगे अन्रप्चर हो चुकी है तो इसमें हम देएंगे अंटी शॉक ट्रीट्मेंट् तो उस particular part को remove कर देंगे निकाल देंगे तो यह होगा हमारा laparotomy में next हमारा जो है subtotal hystratomy होगी इसमें जो होगा जो भी सबसे ज़्यादा ruptured या affected part होगा जब हम देखेंगे कि कौन से ज़्यादा affected part है ruptured part है उस particular part को हम पूरी तरिके से remove कर देंगे तो यह आता है हमारे ruptured management पे आप जो हम nursing management में देखेंगे nursing management पे हम क्या करेंगे सारा जो patient के vital signs है उनको proper check करेंगे उसके बाद जो हम है अगर हमें surgery perform करनी है patient पे तो हम उनको पहले ही से बोल देंगे कि 6-8 घंटे पहले वो कोई भी diet ना ले और जो भी उनकी medication चल रही है सब को stop कर दें उनका जो bubble है वो empty कर दें अगर patient नहीं कर पा रहा है तो हम एनिमा उस patient को दे सकते हैं procedure के बारे में बहुत सारे doubts होते हैं तो as a nurse हमारी responsibility है कि जो भी उनकी doubts है हम उस सारे doubts को clear कर दें उनका written consent ले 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 को psychological support की बहुत ज़्यादा जरूवत होती है तो as a nurse हम उनको psychological support करेंगे उसके बाद जो है अगर surgery हो जाती है बार्ड में shift हो जाते तो जो भी doctor ने prescription लिखा है medications तो उसके according हम उनको medication देंगे plus उनके relative जो भी है जो उनकी साथ है हम उनको explain करेंगे किस तरीके से उनको medication को देना है plus हम cathodization procedure के जो अगर उसको operation हो रहा है तो उससे पहले ही हम cathodization का use करेंगे तो कि बाद में उसके बाद patient की condition ऐसे नहीं रह सकती है कि वो urine को pass कर सके तो हम patient को cathodization भी करेंगे तो ये था हमारा nursing management तो आज का ये था हमारा वीडियो epitopic pregnancy पे जहां पे हमने discuss कि प्रिग्नेंसी क्या होती है उसके types क्या है sign and symptom diagnosis and treatment I hope आपको आज का मेरा ये वीडियो पसंद आया हो अगर आपको nursing से related कोई भी ऐसा topic है जिसके आप चाहते हैं कि मैं अपनो नेक्स वीडियो में लेक्ट आओ तो आप प्लीज मेरे लिक्ट में कमेंट कर जाए इस वीडियो को प्लीज आप शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें